What next, ये बहुत ही बड़ा सवाल उभर करके अब सामने आ रहा है जितने भी सीजीएल के एस्पायरेंट हैं उन सबके समक्ष। आगे हम लोग डिटेल में इस पर चर्चा करेंगे क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए वर्ष 2024 के लिए। आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, अगर आपको सही लगता है वीडियो तो आप लोग वीडियो को लाइक किया करिए। जो लोग चैनल पे नए हैं, अगर आप इनमें से किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आगे आपको कुछ यूज़फुल कंटेंट मिल सके। और नमस्कार, मेरा नाम राहुल कुमार है और स्वागत है आप सबका PARIKSHA SATHI में। स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। 2024 में अभी आपके पास तीन बहुत बड़ा ऑप्शन है। एक तो जेपीएससी के रूप में सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम है और दूसरा CDPO है। ठीक है, सीजीएल एग्जामिनेशन कैंसिल हो गया है, लेकिन चूँकि अब नई सरकार ने शपथ ग्रहण कर लिया है, नई सरकार बन गई है, तो आप लोग बिल्कुल ऐसा एज्यूम कर सकते हैं कि इस सरकार के जो बचे हुए दिन हैं, इस बचे हुए दिन में ये JSSC CGL ज़रूर कंडक्ट कराना चाहेगी। ठीक है, हो सकता है उसके लिए एक दो बार फिर से हमें आयोग जाना पड़े या नेताओं से मिलना पड़े, शायद उसकी नौबत ना आए, लेकिन अगर नौबत आती है तो थोड़ा बहुत अगर कम्युनिकेशन मेंटेन रहेगा आयोग और स्टूडेंट्स के बीच में, तो बिल्कुल ऐसा होगा कि सीजीएल एक बार फिर से आपको देने का मौका मिलेगा। और इस बार पूरी उम्मीद ऐसी है कि शायद माहौल बहुत बेहतर होगा लास्ट टाइम के कंपेयर में। ठीक है, तो ये दूसरा ऑप्शन आपके समक्ष है 2024 में। और तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है rrb. rrb के द्वारा दो वैकेंसी है, एक तो एएलपी की है, ठीक है, और दूसरा टेक्नीशियन की वैकेंसी आई है। ठीक है, तो इन दो वैकेंसी, अब ये दोनों वैकेंसी एएलपी की हो गई चाहे टेक्नीशियन की हो गई, ये ऐसे कैंडिडेट्स के लिए है जो कि झारखंड से बहुत ज़्यादा परेशान है और अब किसी भी सूरत में स्विच करना चाहते हैं। ठीक है, आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हैं झारखंड के चक्कर में, तो बिल्कुल आपको स्विच कर जाना चाहिए। अगर आप एलिजिबल हैं, अगर आप सारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं, तो बिना सोचे समझे आप लोग rrb की तरफ स्विच करिए। नंबर ऑफ़ वैकेंसीज ठीक है, जैसे आती है, जितना लोगों ने एक्सपेक्ट किया था उतना नहीं है, उससे कम है, लेकिन समय पर्याप्त है। अभी एएलपी और टेक्नीशियन के एग्ज़ाम होने में काफ़ी समय है। अगर आप सारी चीज़ों को छोड़ करके सिर्फ इन दो एग्जामिनेशन को फोकस करते हैं, अगर आप में पोटेंशियल है तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पर अचीव कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन उसके लिए आपको झारखंड से बिल्कुल मोह माया त्यागना होगा। अगर आप चाहेंगे कि हम झारखंड भी पढ़ें, हम लैंग्वेज भी पढ़ें, साथ ही साथ हम एएलपी की भी तैयारी कर लेंगे, तो बहुत डिफ़िकल्ट होने वाला है। फिर आप दो नाव की सवारी नहीं करेंगे, अदरवाइज़ किनारे पे पहुंचना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आगे आप खुद भी समझदार हैं, आप लोग खुद का डिसीजन खुद से ले सकते हैं। वैसे जहाँ तक मेरी बात है, मैं यही सजेस्ट करूँगा, इधर आप झारखंड की तैयारी करें या फिर आप rrb की तैयारी करें, किसी एक को चुन लें।
फिर ये ना हो कि आप साल 2024 के अंत में ये बोलें कि हम झारखंड के चक्कर में बर्बाद हो गए, ठीक है। फिर ये आप मत बोलना और फिर किसी को दोष भी मत देना। अभी आपके पास पर्याप्त समय है, अपना डिसीजन आप लोग खुद से ले लीजिए। बाकी जो लोग झेलने के लिए रेडी हैं, आप लोग के पास बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है जेपीएससी और सीजीएल का। जेपीएससी के लिए बहुत सारे लोग ऑलरेडी लग चुके हैं, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट्स को मैं देख रहा हूँ लग चुके हैं जेपीएससी के लिए। और जिन लोगों ने भी सीजीएल की तैयारी अच्छे से की है, अपना समय इसमें दिया है, ऐसे सभी कैंडिडेट्स को जेपीएससी ज़रूर फिल करना चाहिए और अपने पूरे फुल फोर्स के साथ इसकी तैयारी भी करनी चाहिए। पीटी होता है और फिर मेंस होता है, आप सबको पता है मेंस में सब्जेक्टिव होता है, इसमें आपको आंसर राइटिंग करना होता है। तो अभी आपके पास पर्याप्त समय है, आप जो भी चीज़ पढ़ रहे हैं कोशिश करिए कि लिख के पढ़ा जाए, नोट्स खुद से बनाया जाए, ठीक है। आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस अभी से की जाए। मैं आपको इस चैनल के थ्रू मेंस का क्वेश्चन पेपर, खैर यूट्यूब पे तो सब जगह पड़ा हुआ है, मैं मेंस के क्वेश्चन को आपके साथ शेयर करूंगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं एग्जामिनेशंस में। सिर्फ जेपीएससी के ही नहीं, बीपीएससी या फिर यूपीएससी के भी कुछ क्वेश्चंस आपके साथ शेयर करूंगा, कैसे कैसे सवाल बनता है फिजिक्स में, सॉरी फिजिक्स साइंस में भी डेफिनेटली लिखना पड़ता है। मैं आपके साथ शेयर करूंगा मेंस के सवाल कि कैसे कैसे सवाल पूछे जाते हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, झारखंड हो, जो भी सब्जेक्ट्स हो। उन क्वेश्चंस को देखिए आप लोग और देखने के बाद कहीं ना कहीं आप फील करेंगे कि ये अचीव किया जा सकता है, लिखा जा सकता है, यहाँ पे स्कोर किया जा सकता है, ठीक है। साथ ही साथ अपने चैनल के थ्रू जो भी हो सकता है इंपॉर्टेंट कंटेंट मैं आगे आने वाले समय पे डेफिनेटली अपलोड करूंगा रिलेटेड टू जेपीएससी, ठीक है। लेकिन देखिए होता क्या है कि एजुकेशनल कंटेंट पे व्यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं मिलता है, ठीक है, और पढ़ने वाले भी बहुत ज़्यादा छात्र हैं नहीं, बहुत कम ही लोग हैं, ठीक है। तो इसीलिए रेगुलर वीडियोस अपलोड करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। मैं 16 तारीख तक कोशिश करूंगा हर एक सब्जेक्ट से कुछ कुछ वीडियोस आप लोगों के लिए अपलोड करूं। आप लोग उन वीडियोस को देखिए और उसके बाद डिसाइड करिए कि आपको मेरे साथ जुड़ना है या फिर नहीं जुड़ना है, ठीक है। कुछ लोग मेरे साथ ऑलरेडी जुड़े हुए हैं रिगार्डिंग जेपीएससी, आप लोग टेंशन मत लीजिए, ठीक है। मैं उस ग्रुप को एक्टिव कर दूंगा। वो ग्रुप बिल्कुल डोरमेट पड़ा हुआ है, कोई उसमें एक्टिविटी नहीं थी, लेकिन चूँकि अब फॉर्म फिर से भराया जा रहा है तो डेफिनेटली आने वाले एक महीना डेढ़ महीना में हम लोग रिगरसली उसमें कंटेंट डालेंगे और रिलेटेड टू जेपीएससी हम लोग तैयारी भी करेंगे नेक्स्ट लेवल पर, ठीक है। बहुत ही मुझे लगता है कि मैं अपने साइड से जितना हो सकता है आपको प्रोवाइड करने का प्रयास करूंगा, जितना कंटेंट डेप्थ में हो सकता है मैं कोशिश करूंगा कि आपको प्रोवाइड कराया जाए, ठीक है।
आपको अपने साइड से क्या करना है, बस आपको सिलेबस रख लेना है साथ में। जेपीएससी का complete syllabus PT plus mains का हार्ड कॉपी अपने साथ रख लीजिए और देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखिए, सिर्फ झारखंड के नहीं, उत्तर प्रदेश पीसीएस, बिहार पीसीएस में सब जगह के क्वेश्चंस को आप लोग देखिए कि किस तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद फिर मैं जो कंटेंट प्रोवाइड करूँगा उसको आपको सिर्फ पढ़ लेना है, पढ़ करके समझ लेना है। अगर आप चाहें तो उसका नोट्स बना लें, ठीक है। और उसके बाद फिर आप प्रैक्टिस क्वेश्चन जो खुद मैं प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है, मैं रेगुलर बेसिस पे आपको कम से कम पंद्रह से बीस क्वेश्चन डिफ़िकल्ट लेवल के आपको प्रोवाइड कराऊंगा। उसके बाद आप लोग देखिए कि उन सवालों को आप लोग सही कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो इसी तरीके से हम लोग आगे एक से डेढ़ महीने तक हम लोग चलेंगे, ठीक है, क्योंकि एक से डेढ़ महीने में ये क्लियर हो जाएगा कि जेपीएससी आगे क्या करने वाली है, समय से एग्ज़ाम लेने वाली है या फिर ये भी लटकेगा, ठीक है। लेकिन अभी एक से डेढ़ महीना वेट नहीं करना है कि आगे क्या होगा। इस एक से डेढ़ महीने में जितना हो सकता है उतना प्रिपरेशन कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद आगे देखा जाएगा जो होगा। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बोल दिया, अगर आप झेलने के लिए रेडी हैं तो आप इस रास्ते आइए, अगर आप नहीं रेडी हैं तो फिर आप लोग rrb वाले रास्ते पे जा सकते हैं। ये डिसीजन आपको अभी ही लेना है, बाद में फिर किसी को ब्लेम नहीं करना है, ठीक है। और वैसे मैं स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा जितने भी सीजीएल के एस्पायरेंट हैं, जिन्होंने अपना समय काफ़ी दिया है झारखंड में, आप लोग जेपीएससी को ज़रूर एक बार कंसिडर करें। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस सरकार में जो बचे बचा हुआ समय है, इसमें सीजीएल और जेपीएससी दोनों ये लोग ज़रूर कंडक्ट कराएंगे, ठीक है। बाकी आगे देखा जाएगा क्या होता है क्या नहीं होता है। आप लोगों का कुछ फीडबैक होगा तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं, और आप किस एग्जामिनेशन की तैयारी करेंगे ये भी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं। साल 2024 अगेन एक आखिरी उम्मीद की तरह है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन इसको अच्छे तरीके से आपको जुडिशियस होकर के डिसीजन भी लेना है वाइजली, और फिर आगे सोचना है क्या करना है क्या नहीं करना है। ये साल 2024 बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए, इसलिए आप जो भी डिसीजन लें बहुत वाइजली अपने डिसीजन को लें और जुडिशियली, जुडिशियसली आप लोग फिर उस चीज़ को अचीव करने के लिए लग जाएं, ठीक है ना। तो ये सब कहना आसान है, लेकिन जो भी है आपके समक्ष सारी चीज़ें हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में। Take care, good bye.